नमस्कार साथियों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मात्रक, मापक और मापक यंत्र, जो आपका ANM में जो चैप्टर है आपका जो पहला, उसके जो क्वेश्चन लेकर आया हूँ। इसमें आपके सारे क्वेश्चन कराऊंगा, पचास क्वेश्चन और पचास क्वेश्चन और आपके एक चैप्टर। यहाँ पर हम करेंगे दो चैप्टर कंप्लीट, ठीक है। तो जो पहली बार वीडियो पे विजिट कर रहा है या देख रहा है वो चैनल को पहले तो सब्सक्राइब करेगा, उसके बाद बेल आइकन प्रेस करेगा, ठीक है। उसके बाद इसकी पीडीएफ के लिए आप मुझे इस नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा, nine seven five three seven four double nine eight six, ठीक है। क्योंकि आपके दो दिन बाद एग्ज़ाम है, उसके बाद मैं आपको ग्रुप में भी ऐड कर दूँगा, उसकी क्लास पीडीएफ और आपको डेली जो भी न्यूज़ रहेगी वो मिलती रहेगी। पहला क्वेश्चन आपके सामने कि भार की एसआई इकाई क्या है, किलोग्राम, न्यूटन, ग्राम या डाइन। तो आपने लगा दिया होगा कि सर भार की एसआई इकाई होती है आपकी क्या, न्यूटन, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, थोड़ी सी ये देख लेते हैं। एसआई पद्धति में भार का मात्रक न्यूटन होता है। अन्य भौतिक राशियों के एसआई मात्रक, अन्य भौतिक राशियों के एसआई मात्रक भी आपको मैं बता देता हूँ। लंबाई का पूछे तो आपको एसआई मात्रक बताना है मीटर, इसका जो प्रतीक है आपका एम। द्रव्यमान का एसआई मात्रक पूछे तो आपको बताना है किलोग्राम और इसका प्रतीक है केजी। समय का एसआई मात्रक पूछे तो आपको लगाना है सेकंड, इसका एस प्रतीक है एस। विद्युत धारा का एसआई मात्रक पूछे तो आपका एम्पियर ए। ताप का है केल्विन के। ज्योति तीव्रता का है कैंडेला सी डी और पदार्थ की मात्रा का है मोल एम ओ एल, ठीक है। आप में जो भी इन राशियों के एसआई मात्रक पूछे तो आपको बताना है और अगर प्रतीक पूछे तो आपको बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, भार का एसआई मात्रक क्या है? भार का एसआई मात्रक क्या है? भार का आपको एसआई मात्रक बताना, सेकंड, किलोग्राम, मीटर या न्यूटन। तो आपने बता दिया हुआ भार का एसआई मात्रक क्या होता है, बिल्कुल सही जवाब डी, न्यूटन होता है भार का एसआई मात्रक। ये एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है। संवेग की इकाई क्या है? संवेग की इकाई क्या है? तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, K G M C M S two, K G M S minus one, K G M S या K G M S minus two. तो आपके जो संवेग की इकाई होती है ना, वो होती है आपकी K G M S minus one, option number B. अगला क्वेश्चन आपके सामने, उद्योग में शक्ति की इकाई क्या होती है? आपके जो उद्योग में जो शक्ति की इकाई होती है उसे क्या कहते हैं? किलोवाट कहते हैं, वाट कहते हैं, जूल कहते हैं या अश्वशक्ति कहते हैं। तो जो आपके जो उद्योग में जो शक्ति होती है उसे हम कहते हैं अश्वशक्ति। क्या? अश्वशक्ति कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपका आ जाएगा डी वाला। ये सभी एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ध्वनि को मापने के लिए कौन से यूनिट का उपयोग किया जाता है? ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल, हर्ट्स, ओम या वोल्ट। तो आपका जो ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल का प्रयोग करते हैं, किसका? ध्वनि को मापने के लिए कौन से यूनिट का प्रयोग करते हैं? तो <coughs> ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल का प्रयोग किया जाता है।
और सबसे ज़्यादा मानव ध्वनि के लिए सुनने की क्षमता होती है फोर्टी फाइव, पैंतालीस, पैंतालीस डेसिबल ध्वनि मानव के लिए सर्वोत्तम होती है डब्ल्यू एच ओ के अनुसार। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार सेवेंटी फाइव, पिचहत्तर डेसिमल से ऊपर ध्वनि को मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना गया है। ठीक है, ध्वनि को मापने के लिए कौन सी इकाई है? ध्वनि को मापने की इकाई है आपकी डेसिबल। और ये देखो, ये आपके सामने है कि ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल का उपयोग किया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार जो आपकी जो 45 डेसिबल ध्वनि होती है मानव के लिए सर्वोत्तम ध्वनि होती है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अगर आप पिचहत्तर डेसिबल पर ध्वनि सुनते हो तो आपके जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? वोल्ट, कुलाम, केल्विन या किलोग्राम। तो आपने लगा दिया होगा विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है आपका कौन सा? कुलाम। ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? समय की, दूरी की, प्रकाश की गति की या प्रकाश की तीव्रता की? तो प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? आपकी प्रकाश वर्ष है दूरी की इकाई। किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष आपसे पूछे कि किसकी इकाई है तो प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। जैसे प्रकाश वर्ष दूरी की होता है, एक प्रकाश वर्ष कितने के बराबर होता है? एक प्रकाश वर्ष होता है nine point four six one गुणित दस की घात बारह किलोमीटर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन, प्रतिरोध की एसआई इकाई कौन सी है? प्रतिरोध की एसआई इकाई कौन सी है? कुलाम, ओम, जूल या न्यूटन? तो बिल्कुल सही ओम है। क्या है? ओम है, बिल्कुल सही। प्रतिरोध एसआई इकाई है आपकी ओम। ऑप्शन नंबर आपका बी। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने, एसआई प्रणाली में प्रतिबलन की माप इकाई कौन सी है? आपकी जो एसआई प्रणाली में जो प्रतिबलन मांग की जो इकाई होती है उसे आप क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं एन बटा एम टू, एन बटा M two, option number C. अगला क्वेश्चन, विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? एम्पियर, कुलाम, जूल या वोल्ट। तो आपने लगा दिया होगा कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है एम्पियर। क्या होता है? विद्युत धारा का एम एसआई मात्रक होता है एम्पियर। और, और देख लेते हैं राशि और मात्रक इनके देख लेते हैं। आपसे अगर पूछ ले कि धारा का एसआई मात्रक क्या होता है तो धारा का अभी मैंने पूछा विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है एम्पियर, आवेश का होता है कुलाम, कार्य ऊर्जा का होता है जूल और सामर्थ्य का होता है वाट अथवा जूल बटा सेकंड। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आवेश की एसआई इकाई क्या है? आवेश की एसआई इकाई क्या है? आवेश की एसआई इकाई आपकी कुलाम क्या है? आवेश की जो एसआई इकाई है उसे हम कहते हैं कुलम्ब। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ये रहने दो, ये लो।
ध्वनि को मापने के लिए ये तो हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। निम्नलिखित में से किसने इकाई ऊर्जा की इकाई के समान है? निम्नलिखित में से कौन सी, बिल्कुल सही आपका ये देख लिया क्या, देखना है कौन सा। निम्नलिखित में से कौन सी इकाई ऊर्जा की इकाई के समान है? शक्ति, घनत्व, कार्य या बल? तो कार्य किसकी इकाई ऊर्जा की इकाई है? तो निम्नलिखित में किसकी इकाई ऊर्जा की इकाई कौन सी है? तो कार्य ऊर्जा की इकाई है। क्या? कार्य ऊर्जा की इकाई है। ऑप्शन नंबर आपका सी। शक्ति की इकाई को क्या कहा जाता है? शक्ति की इकाई को क्या कहा जाता है? वाट, जूल, न्यूटन या पास्कल? बताएं शक्ति की इकाई को क्या कहा जाता है? बिल्कुल सही, शक्ति की इकाई को हम कहते हैं वाट। क्या कहते हैं? वाट कहते हैं आपकी शक्ति की इकाई। अगला क्वेश्चन ये लो, निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं होती? घनत्व की, सापेक्षिक घनत्व की, विस्थापन की या दाब की? किसकी कोई इकाई नहीं होती है? तो आपकी सापेक्षिक घनत्व की कोई भी इकाई नहीं होती। सापेक्षिक घनत्व की कोई भी इकाई नहीं होती। घनत्व की होती है, विस्थापन की होती है और दाब की होती है। तो घनत्व की होती है आपकी किलोग्राम मीटर, दाब की होती है न्यूटन, विस्थापन की होती है मीटर, पर सापेक्षित घनत्व की नहीं होती। ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही जवाब। अगला क्वेश्चन, विद्युत धारा की एसआई इकाई क्या है? विद्युत धारा की एसआई इकाई क्या है? वोल्ट, एम्पियर, कूलम्ब या ओम? तो आपने लगा दिया होगा कि सर विद्युत धारा की जो एसआई इकाई है ना उसे हम कहते हैं कूलम्ब। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से अदिश राशि कौन सी नहीं है? आयतन, द्रव्यमान, बल या लंबाई? इनमें से आपकी कौन सी अदिश राशि नहीं है? तो अदिश राशि और सदिश राशि। अदिश राशि में आपका आएगा कार्य, समय, दूरी, धारा, और सदिश राशि में आएगा बल, त्वरण, वेग, विस्थापन। तो कौन सी नहीं है? तो स बल नहीं है। बल आपका सदिश राशि में आएगा, बल आपका सदिश राशि में आता है, त्वरण आपका सदिश राशि में आता है, वेग आपका सदिश राशि में आता है, विस्थापन आपका सदिश राशि में आता है। अदिश राशि में आपका आता है कार्य, फिर आता है आपका समय, फिर आता है दूरी और धारा। तो कौन सा नहीं है? तो option number C. Ampere second किसकी इकाई है? एम्पियर सेकंड किसकी इकाई है? बिल्कुल सही, एम्पियर सेकंड आपकी इकाई है आदेश की। किसकी? आदेश की एम्पियर सेकंड इकाई है, ऑप्शन नंबर ए। बीसवां उन्नीसवां क्वेश्चन, ध्वनि के नाप की यूनिट क्या है? ध्वनि के नाप की यूनिट क्या है? ध्वनि के नाप की जो यूनिट है ना उसे हम कहते हैं डेसिबल। डेसिबल, डेसिबल से ध्वनि की तीव्रता को नापा जाता है। डेसिबल, ध्वनि की तीव्रता डेसिबल।
गैलन सामान्यतः किसमें इस्तेमाल किया जाता है? गैलन किसमें इस्तेमाल किया जाता है? गैलन का इस्तेमाल किसमें किया जाता है? गति के लिए, एक कंटेनर के लिए, आयतन की माप के रूप में, कंटेनरों के बैरल के संदर्भ में व्यक्त करने के लिए। तो आपका जो गैलन का प्रयोग किया जाता है ना, वो किया जाता है आयतन की माप के रूप में। किसके? आयतन की माप के रूप में। ऑप्शन नंबर हम जाएंगे सी के साथ। किसके साथ जाएंगे? सी के साथ। अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं आपका इक्कीसवां। अनौपचारिक रूप से, अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? अनौपचारिक रूप से खगोलीय रूप दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो वो उसका प्रयोग करते हैं प्रकाश वर्ष। किसका? प्रकाश वर्ष का प्रयोग करते हैं। Option number C. रे, रेसिटेंट की यूनिट क्या है? रेसिटेंट की यूनिट क्या है? एम्पियर, वोल्ट, ओम या वोल्ट। तो आपकी एम रेसिडेंट की जो है ना वो है आपकी ओम। रेसिडेंट की यूनिट है आपकी ओम। जैसे और देख लें, रेसिडेंट की ओम है। विद्युत धारा की क्या है? विद्युत धारा की आपकी एम्पियर, विद्युत धारा का जो मात्रक एम्पियर है, शक्ति का मात्रक वोल्ट है, प्रतिरोध का मात्रक ओम है, विभवांतर का मात्रक वोल्ट। ठीक है, वोल्ट किसका है? तो वोल्ट आपने लगा दिया विभवांतर का। एम्पियर किसका है? एम्पियर किसका है? एम्पियर आपका विद्युत धारा का। ओम किसका है? ओम आपका प्रतिरोध का, है ना। और वाट किसका है? वाट है आपका शक्ति का। ठीक है, ये सभी आपको यहाँ से चार और ये याद हो गए। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्यारे दोस्त लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। और मैंने आपको नंबर दिया, उस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। दाब की एसआई इकाई क्या है? आपकी जो दाब की एसआई इकाई वो कौन सी है? तो आपने लगा दिया होगा दाब की एसआई होती है आपकी न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। अगला, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है कि ये लो, दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? आपका जो दाब है उसका एसआई मात्रक क्या होता है? सी, पास्कल। दाब का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है आपका पास्कल। अगला क्वेश्चन आपके सामने, पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट क्या है? पृथ्वी से लेकर सूर्य की जो अनुमानित दूरी है ना वो है आपकी कौन सी? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। कौन सी? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं उसे। अगला, बल की एसआई यूनिट क्या है? बल मतलब फोर्स की एसआई यूनिट क्या है? केल्विन, न्यूटन, पास्कल या वोल्ट। तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूटन। बल की एसआई यूनिट क्या है आपकी? न्यूटन। और देख लेते हैं राशियाँ एसआई मात्रक। अगर आपसे ताप की पूछे तो आपको लगाना है केल्विन, बल की पूछे तो न्यूटन, दाब की पूछे तो पास्कल, विद्युत धारा की पूछे तो एम्पियर।
अगला, ये रहने दो। विस्थापन की एसआई इकाई क्या है? विस्थापन की एसआई इकाई क्या है? विस्थापन की एसआई इकाई है आपकी कौन सी? Option number A, metre. Metre आपकी विस्थापन की एसआई इकाई, ऑप्शन नंबर ए। अगला जो आपका चैप्टर आ गया मापन, मापन पे आ गया है, ये आपका दूसरा चैप्टर है। मापन के क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना। और इससे पहले एक दो क्वेश्चन और ये बचे हुए हैं कि ध्वनि की प्रबलता में क्या मापी जाती है। तो आपकी जो ध्वनि की जो प्रबलता है वो आपकी मापी जाती है डेसिबल। डेसिबल से ध्वनि की प्रबलता नापते हैं। क्या? डेसिबल से ध्वनि की प्रबलता नापते हैं। एक और क्या, ध्वनि प्रदूषण से क्या नापा जाता है? तो आपकी जो ध्वनि प्रदूषण से है ना वो तरंग का वेग, ए सॉरी, ध्वनि प्रदूषण से आपकी क्या माने डेसिबल, डेसिबल है आपकी ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है डेसिबल से, ठीक है। और क्या है, तरंग वेग का ऐसा ही मात्रक क्या है? तो आपका तरंग वेग का ऐसा ही मात्रक क्या है? मीटर प्रति सेकंड। तरंग वेग का ऐसा ही मात्रक है आपका मीटर प्रति सेकंड। क्या है मेरे प्यारे साथियों? मीटर प्रति सेकंड। अगला क्वेश्चन, मात्रक कुलाम सेकंड का दूसरा नाम क्या है? तो आपके जो मात्रक का जो कुलाम है उसका दूसरा नाम है एम्पियर। अगर आपसे पूछ लें मात्रक कुलाम का दूसरा नाम क्या है तो आपको बताना है एम्पियर, ठीक है। इसमें देखते हैं एक एटमॉस्फेयर किसके बराबर होता है? एक एटमॉस्फेयर होता है आपका वन पॉइंट जीरो वन गुणे दस की घात पाँच पी ए के बराबर होता है। एक हार्स पावर किसके बराबर होता है? ये तो लिख लो, एक हार्स पावर सात सौ छियालीस वोल्ट के बराबर होता है। ये तो मोस्ट I am P question है। एक हॉर्स पावर सात सौ छियालीस वोल्ट के बराबर होता है, ठीक है। एक डायोप्टर किसके बराबर होता है? एक डायोप्टर किसके बराबर होता है? तो आपका जो एक डायोप्टर होता है ना, ये रहने तो इसमें गलत आंसर। एक डायोप्टर होता है आपका एक one one M minus one के बराबर होता है, ऑप्शन नंबर बी। ये लो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जब कार एक घुमावदार सड़क पर मुड़ती है तो उसमें बैठे यात्री स्वयं पर केंद्र की विपरीत दिशा में एक बल महसूस करते हैं। यह बल किसके कारण होता है? अपकेंद्री बल के कारण, जड़त्व के कारण, अभिकेंद्री बल के कारण या गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। जब कार पर एक घुमावदार सड़क पर मुड़ती है तो जो आप बैठे यात्री स्वयं पर केंद्र की विपरीत दिशा होती है तो यह होता है आपका जड़त्व के कारण, ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन मैंने आपको ANM में भी बताया था कि एक बस में अगर आप पीछे बैठते हो तो क्या होता है, तो वो होता है आपका घूर्णन, पीछे एकदम धक्का लगता है ना। ये क्वेश्चन अगर आपने पढ़ा हो तो। जब एक गिलास पर रखे गए कार्ड का उंगली से धक्का दिया जाता है तो उस पर रखा सिक्का गिलास में गिर जाता है। यह कथन किस नियम को व्याख्या करता है? यह आपका कौन सा ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, जड़त्व का नियम, न्यूटन का गति का तीसरा नियम या संवेग का नियम। तो आपको मैंने क्या बताया था कि जब एक गिलास पर रखे गए कार्ड को उंगली से धक्का दिया जाता है तो उस पर रखा सिक्का गिलास में गिर जाता है। यह है आपका जड़त्व का नियम। कौन सा? जड़त्व का नियम, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसके मध्य जड़त्व का मान अधिकतम होता है? एक ही कार के रबर, बाल और पत्थर के बीच, स्कूटर और बस के बीच, दस रुपये के सिक्के और पाँच रुपये के सिक्के के बीच, या रेलगाड़ी और हवाई के बीच। बताएं इसका इ, इ, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से किसके मध्य जड़त्व का मान अधिकतम हो जाता है? तो सबसे ज़्यादा जड़त्व का मान हो जाता है रेलगाड़ी और हवाई के, हवाई जहाज के अधिकतम। ये बल वाले क्वेश्चन, बल ये आपका चैप्टर है। एम द्रव्यमान की कोई वस्तु जो त्वरण ए से गतिशील होती है तो उस पर प्रयुक्त बल क्या होगा? तो आपका जो एम द्रव्यमान की वस्तु ए से गतिशील होती है तो उसका होता है एम गुणित ए, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, जब किसी जब किसी प्रतिरक्षा बल एफ को विपरीत दिशा में लगाया जाता है तो दोनों दिशाओं के बीच जो कोण बनता है ना वो बनता है आपका 180 डिग्री। कितना? 180 डिग्री। जब किसी प्रतिरक्षा बल एफ को विपरीत दिशा में लगाया जाता है तो दो दिशाओं के बीच जो कोण बनता है वो 180 डिग्री का बनता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी भौतिक इकाई एक वस्तु की स्थिर या एक समान गतिशील स्थिति को बदलती है या बदलने का प्रयास करती है? तो वो कौन सी आपकी बल। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कोई वस्तु सतत चाल से गति करती है जब इस प्रकार कोई ना कोई ना लगाओ, क्या ना लगाओ, कोई बल, कोई वस्तु जब सतत चाल से गति करते हैं जब वस्तु पर कोई भी बल ना लगाओ, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति में कभी भी अकेले नहीं होता? जड़त्व, बल, संवेग या वेग। तो कौन नहीं होता है? आपका ऑप्शन नंबर आएगा बी, बल कभी अकेला नहीं होता। ये मैंने आपको मोस्ट आज के तीन चैप्टर थे, जो तीन चैप्टर में जो आईएमपी क्वेश्चन थे वो करवा दिया science के, है ना। पचास क्वेश्चन लगभग हो गए होंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसको क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करना है। इसकी पीडीएफ मैं आपको बारह बजे तक शेयर कर दूँगा। आप इस नंबर पर मुझे मैसेज कर देना nine seven five three seven four double nine eight six. Video ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद होगा। तो आज शाम को फिर आपकी एक मैराथन क्लास ली जाएगी, ठीक है। ये मैंने आपके जो चैप्टर थे उस हिसाब से तीन तीन चैप्टर के क्वेश्चन करवा दिए। ओके, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ये मैंने आपको केमिस्ट्री के पचास क्वेश्चन कराए, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है आपके कितने नंबर आए। और इसके अलावा अगर आपको PNST के ओल्ड PNST के दो सौ रुपये वाली पीडीएफ चाहिए तो उसके बारे में मैं बता देता हूँ। PNST के दो सौ वाली पीडीएफ में एनसीईआरटी की ग्यारहवीं बारहवीं की फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की बुक रहेगी, थ्योरी की। उसके बाद PNST के ओल्ड पेपर मिलेंगे 2007 से 2019 तक के पूरे सोल्व किए हुए। उसके बाद आपको 1500 क्वेश्चन जो हमने निकाल रखे हैं वो physics, chemistry, botany, zoology, English उसके बाद 500 सौ एम सी क्यूज आपको बायोलॉजी के मिलेंगे। उसके बाद अरिहंत की बुक के आपके बायोलॉजी, zoology, फिजिक्स, केमिस्ट्री और इंग्लिश के क्वेश्चन मिलेंगे। उसके बाद आपको जो एग्जामिनर पूछता है उसके हिसाब से पांच मॉडल टेस्ट पेपर भी बना रखे तो वो सब मिलेंगे। तो टोटल मिलाकर आपको ग्यारह हज़ार ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे, प्लस एन सी ई आर टी की ग्यारहवीं बारहवीं की बुक मिलेगी। ये सब आपको व्हाट्सअप पर पीडीएफ फाइल मिलेगी, व्हाट्सअप या टेलीग्राम किसी पर भी आप मंगवाना चाहते हैं। इसके लिए मात्र आपको दो सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम किसी से भी पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट मुझे इस नंबर पर सेंड कर देना, तो मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा। या आपको और भी डेमो देखना है तो आप मुझे इसी नंबर पर मैसेज करें। इसके अलावा अगर आपको हमारे FREE GROUP में ऐड होना है तो इस नंबर पर मैसेज करके ऐड हो सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।